जय हिंद। आपके अपने चैनल न्यू स्टडी 24 के brahmastra सीरीज में आज हम प्रकाश की मतलब ऑप्टिक्स के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि bpsc, दरोगा एंड अदर कंपटीशन जो भी जैसे कि रेलवे, ssc, बैंकिंग जो भी सेक्टर है उसमें कितना मार्क का पूछा जाता है और आपको क्या पढ़ना चाहिए, क्या इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में आज इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो प्रारंभ करने से पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि प्रत्येक दिन तीन वीडियो आपके लिए लाते हैं, जिसमें पहला जो अभी वीडियो देख रहे हैं वो गाइड वीडियो आपको पूरा एनालिसिस, क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का एनालिसिस करके बताते हैं कि आपको क्या पढ़ना चाहिए, एग्जाम में क्या इंपॉर्टेंट है, कहाँ से क्वेश्चन आता है, ये बताते हैं। इसके बाद आपका टेस्ट वीडियो टॉपिक वाइज टेस्ट ले रहे हैं, जिसके माध्यम से आपका वो हर कमी, जिस कमी की वजह से कहीं ना कहीं आप एक दो या पाँच दस मार्क से पीछे हो रहे हैं, एग्जाम में पिछड़ रहे हैं, उसको पूरा करते हैं। और इसके बाद भी यदि आपका कोई कमी रह जाता है उस टॉपिक में समझने में, यदि आपके पास कंटेंट नहीं है तो एक्सप्लेनेशन वीडियो के, के माध्यम से आपकी हर वो कमी को पूरा करते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए टॉपिक को प्रारंभ करते हैं। प्रकाश की, तो सबसे पहले प्रकाश की में आपको क्या पढ़ना है, तो प्रकाश का ऐतिहासिक पृष्ठभूमि थोड़ा हम बता देते हैं, इसके बाद फिर हम टॉपिक एनालिसिस करेंगे। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में देखिए, सबसे पहले सत्रहवीं शताब्दी में इसे प्रकाश को जिस, जिसे वर्तमान में हम लोग अभी प्रकाश कह रहे हैं, उस टाइम में इसे तरंग नाम दिया। फिर उन्नीसवीं शताब्दी में इतिहासकारों में विवाद आया कि नहीं, ये, ये तरंग नहीं है, ये कण है। और फिर, फिर एनालिसिस करने के बाद प्रकाश द्वैत नाम दिया बीसवीं शताब्दी में, बाद में फाइनल इसे प्रकाश नाम दिया। प्रकाश एक दृश्य होता है, दृश्य प्रकाश जो कि किसी वस्तु पर पड़कर हमें दिखाई देता है। यदि इसको देखें, इसका वैल्यू देखें तो ऐसे यदि प्रकाश से पहले भी देखें तो बहुत सारे किरण हैं, ऐसा नहीं है एक्स किरण, अल्फा किरण, गामा किरण, बीटा किरण, ये सब किरण है। लेकिन एक दृश्य किरण भी है जो 4000 एंगस्ट्रॉन्ग से लेकर अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉन्ग तक के बीच की प्रकाश को दृश्य प्रकाश होते हैं। इसके अलावा भी और बहुत कुछ होंगे जिसके बारे में अभी हम लोग को पता नहीं है, क्योंकि बहुत चीज़ के बारे में केवल हम जो चीज़ अभी आँख से देखते हैं हम उसे ही मानते हैं, और आँख से वही चीज़ देखता है जो दृश्य है, नहीं तो बहुत ऐसा भी चीज़ है जो हम, हमें नहीं दिखाई देता है। तो इसीलिए साइंस अभी भी खोज चल रहा है। एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए तो आपको एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए, क्योंकि उसमें डिटेल वर्णन किया जाएगा।
अब क्या करते हैं, आपको इसमें से क्वेश्चन क्या कहाँ कहाँ से पूछेगा। तो सबसे पहले प्रकाश है, तो प्रकाश अब किस पे पड़ेगा? यदि प्रकाश में देखें तो प्रकाश का परावर्तन, सबसे पहला टॉपिक प्रकाश का परावर्तन। प्रकाश के परावर्तन में यदि देखें तो प्रकाश का परावर्तन आप सीधा समझिए कि क्या होता है। जब प्रकाश देखिए ऐसे प्रकाश यहाँ पड़ा और प्रकाश फिर जब निकला तो प्रकाश टकराने के बाद सतह से, चिकनी सतह से टकराने के बाद वापस लौट जाए अपने ही माध्यम, जिस माध्यम से जैसे कि आया और उसी माध्यम में लौट जाए। मतलब सीधा समझिए एक गेंद, एक गेंद को जैसे ही आप पटकिएगा छत पे, अब जिस कोण से पटकिएगा उसी के विपरीत कोण बनता है, जस्ट उसके विपरीत। जैसे ऐसे पटके, ऐसे पटके तो जस्ट उसके आगे बढ़ेगा, ना कि मेरे तरफ ही आएगा, ऐसा नहीं होता है। तो ठीक प्रकाश भी ऐसे होता है, जैसे प्रकाश यहाँ से टकराए तो फिर प्रकाश मेरे तरफ ना आके वो जस्ट उसके विपरीत आगे बढ़ेंगे। आप समझ गए। तो प्रकाश का परावर्तन, तो यहाँ परावर्तन से डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं उठाता है। अब परावर्तन के में उपयोग किया जाता है तीन दर्पण, समतल दर्पण, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। तो यहाँ सम दर्पण का उपयोग पूछा जाता है कि कौन से दर्पण का कहाँ उपयोग किया जाता है, यहाँ उपयोग से पूछा जाता है। तो आप क्या कीजिए, उपयोग को पढ़िए, ये तो समझ गए। इसके बाद जो पूछता है वो प्रकाश की अपवर्तन से पूछता है। प्रकाश की अपवर्तन अब कहाँ होगा, क्योंकि सम जहाँ क्या सतह था वो तो परावर्तन होकर रिटर्न हो जाता था, लेकिन अब क्या अपवर्तन का मतलब ही हो गया प्रकाश आर पार चले जाना। तो प्रकाश आर पार तो बहुत जगह चले जा सकते हैं, लेकिन जाने के क्रम में भी एक कंडीशन होना चाहिए कि प्रकाश जैसे आर पार जा रहा है तो कभी अभिलंब, जो एक, एक अभिलंब खींचा जाए, मान के एक काल्पनिक रेखा अभिलंब खींचा जाए, वो अभिलंब से दूर हटे या अभिलंब किया हो रहा है, तो ऐसा होना चाहिए। तो ऐसा यदि माध्यम है जिस माध्यम से उत्पन्न हो रहा है तो उसे ही प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं, वहाँ अपवर्तन होता है। इसी में यदि अपवर्तन देखें तो ये लेंस में जब अपवर्तन होता है तो लेंस में भी आप लेंस का प्रकार देखिए, लेंस का प्रकार उत्तल लेंस, अवतल लेंस। तो इसमें मेन दो लेंस से ही क्वेश्चन पूछता है, उत्तल लेंस और अवतल लेंस। इसके अलावा भी बहुत सारे लेंस होते हैं, तो आप उस लेंस को नहीं देखना है क्योंकि हमको बहुत से क्या लेना, हमको जो एग्जाम में पूछता है उसी से मतलब है। अब इसमें पूछता क्या है, इसमें भी उपयोग पूछता है कि उत्तल लेंस का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, अवतल लेंस का उपयोग कहाँ किया किया जाता है, यहाँ उपयोग से पूछता है। इसके बाद जो पूछता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन करने से उसका उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता किया जाता है, यहाँ से पूछ, पूछता है। तो आप समझ गए, सबका उपयोग से ही ऑप्टिक्स चैप्टर में सबका उपयोग पूछता है, जैसे समतल दर्पण, उत्तल दर्पण से के उपयोग पूछता है, लेंस का उपयोग पूछता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उपयोग पूछता है। इसके बाद प्रकाश का विवर्तन, इसके बाद प्रकाश का विवर्तन, विवर्तन से पूछता है, उसका भी उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है वहाँ से पूछता है। इसके बाद प्रकीर्णन, प्रकीर्णन जब प्रिज्म से होकर प्रकाश गुजारते हैं तो प्रकाश सात रंगों में विभक्त हो जाते हैं, तो वो सातों रंग, रंग का तरंग दैर्ध्य मान कितना है, किस रंग का मान कितना एंगस्ट्रॉन्ग से कितना एंगस्ट्रॉन्ग तक, एंगस्ट्रॉन्ग से कभी-कभी पूछता है क्वेश्चन। इसके बाद जो क्वेश्चन पूछता है वो पूछता है आपको मानव नेत्र से। इसके बाद क्वेश्चन कहाँ से पूछता है? मानव नेत्र से। मानव नेत्र में आप देखिएगा तो वो आँख, मानव नेत्र का मतलब ही हो गया आपका आँख, आँख का भाग, पूरा भाग। फिर इसके बाद आँख में कौन सा दोष होता है, निकट दृष्टि दोष, दूर, दूर दृष्टि दोष, दोनों फिर दोष हो जाए मिला के तो उस, वो दोष, मतलब इस सब में कौन कौन सा लेंस का उपयोग किया जाता है प्रॉपर यहाँ से पूछा जाता है। अब इसमें भी और बहुत सारा ऐसा भी क्वेश्चन है जैसे कि आकाश नीला क्यों दिखाई देता है, समुद्र नीला क्यों देता है, तो वो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन की वजह से ही दिखाई देता है, तो वो उसी टॉपिक में है। तो ऐसे इस टॉपिक में जो आपको जो पढ़ना है प्रॉपर यही सब है जहाँ से एग्जाम में पूछता है। अब ये समझिए BPSC, bpsc में यहाँ से क्वेश्चन आता है, दरोगा में भी यहाँ से क्वेश्चन आता है, जो भी कंपटीशन है हर कंपटीशन ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसीलिए आप प्रकाश की वो प्रकाश की टॉपिक जो है वो आप गहनता से अध्ययन कीजिए और सबका उपयोग आपको दिमाग में आना चाहिए। और वैसे यदि ये उपयोग देखिएगा तो सबका व्यवहारिक लाइफ में इसका उपयोग होता ही है। जैसे आप गाड़ी लिए तो गाड़ी में जो कौन लेंस का उपयोग किया जाता है, फिर आप इसके बाद यदि आप घर में ऐना यूज करते हैं तो कौन सा ऐना होता है, हजाम आप सैनुल जाते हैं ना ठाकुर के पास, तो वहाँ कौन सा हज-, हजामत के पास कौन सा लेंस दर्पण होता है, तो मतलब कहीं ना कहीं उपयोग हो रहा है व्यवहारिक लाइफ में, और इसीलिए इसका उपयोग ज़्यादा पूछता है। तो आप समझ रहे हैं। चलिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।